कि यह सोसल डिस्टेंसिंग देखिए आप पहले सोसल डिस्टेंसिंग इस नाम पर लट फेरे गाए हमारे सामने हमने आंकों से देखा है यह देखो टकरा रहे हैं छोल रहे हैं कोई बात ने यह वैस था है आपको हम बता दें के जितने भी प्रवासी मजदूर जा रहे हैं जब भी पहुंसते हैं तो संक्रमित जरूर मिलते हैं पटना में करीब डेड़ सो लोग संक्रमित मिले थे जब पहुंचे थे बिस्तेंसिंग को लेकर अधिको नितु टोड़े गाए दबा दब लेके आभिभी अप सोचल डिस्टेंसिंग देखिये विलकूल वैस्था देखिये कहां से आग से कहा जा हैं वेश्ट जायेंगे मैं स्वन्तानपूर जाना चाळे बच्चा है आपके साथ में सुल्टानपोर जाना है तो जैसा कि अभी आप से वह कह भी रहें कि आप डिली से क्यों आ गए दिली से परेसानी थे खान पीने परेसानी कंदा बंद हो गया था जबाब दे दिया कमरा भाड़ ले थे और परेसानी तब मुझे घंडर निकलना ज तो आपके पास कोई सुविधा पहुंची कुछ नहीं पहुंची मारे पास एक रुपया भी नहीं मिला खाना पीना कुछ नहीं अब यहाँ बस नहीं मिलेगी कितने दिन तक रुकेंगे फिर ऐसे बस नहीं मिलेगे तो किसने कुछ करेंगे पाइदल निकरेंगे कुछ होगा आप फिदल कर देख लेंगे जोटा से बच्चा बस प्तालागा बस यहां लगता है तब आया दिल्ली से भागे क्सक्तरा अब इतनी परशानी सहने बदे आप सरकार के बारे में तो सरकार वादों पर पास हुई और फेल हुई पास हुई पास क्या उतलब समझे नहीं सरकार वादों पर फेल है कि पास है खेल है आपको क्या लगता है क्या सरकार से कहना चाहेंगे हम लोग दूप से मरेंगे बिमारी से नहीं बिमारी से डर नहीं लग रहा है भूख कही खत्रा है किसे मरेंगे काम दान बन दोगा घर में चाहना चाहता हूं बस घर में बेड़ते हैं दूइदार हुआ वह लागा कब पानी मांग मांग नहुआ वागा आप दिख रहे हैं तमाम लोगों की परशानी हमने कई लोगों से बात कि हो सकता है कमेंट सेक्ष्चन में अब हम हमें एन्टी बिज़ेपी के लिए आहें ना हम कांग्रेस के लिए आहें बलकि हम जो मजदूर हैं प्रिवासी मजदूर हैं अपने घरों को जाना चाहते है हैं उनके दुखदर्द दिखाने आएं इस वीडियो को देखकर आप अपनी पिर्थी के लिए जरूर दीजिए कि आखिर सरकार अपने वादों पर पास है या फैल है तब तक के लिए अजासत दीजिए धन्यवाद हम मौजूद हैं गाजी अबाद के घंटागर रामलीला में यहां पर प्रवासी मजदूरों को भेजने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने बसों की वेवस्था की थी कल तक तो यहां से कुछ बसें गई थी लेकिन आज यहां पर बसें तो खड़ी हुई हैं आप देख सकते हैं बसें खड़ी हुई हैं लेकिन यहां पर ले जाने की सुविदा बिलकुल नहीं है पिर शासन अपना काम कर रहा है लेकिन यहां कुछ प्रवासी लोग भी हुए हैं जो अपने घरों को जाना चाहते हैं सरकार ने कहा था कि बसों का इंतिजाम किया जाएगा कल तक बसे गई हैं लेकिन आज कोई भी बस नहीं जा रही है तो आई यह हम इनसे पूछते हैं और बात करते हैं कि आखर उन्हें कैसा लग रहा है और वह सरकार स allez nggakंसे खोष हैं या नहीं है घोश तो आई यह पहले हम आप से становится अंगे तो देयां आप कहरेंगे अब पता करते हैं कैसे जाना है कैसे नहीं जाना बता नहीं चाल बिलकुर पता ही नहीं जाना है कैसे जाना डाल नहीं ना तो यह जो बसे जा रही है आपके कुछ जानने वाले लोग भी शायद गए होंगे मित्र होंगे तो टिकट खुद लेना पड़ रहा है या सरकार टिकट की बेस्था कर रही है यह यहीं से मतलब यह राम लिल्ला मैदान से कहीं टिकट कटा के दे रहे था अब यह पता नहीं ले रहे थे यह आपको मालूम नहीं पैसे ले रहे हैं कि नहीं यह मालम नहीं है अभी केंदर सरकार ने कुछ दूनों पहले एक बड़ी योजना सुनाई यह बड़ा पैकेस सुनाया है उसके संब्द में पता है आपको नहीं उनके बादा प्रवासियों के लिए हम बता द काम क्या करते हैं हम मिस्ट्रिया काम करते हैं तो आप देख सकते हैं कि जिन लोगों के लिए पैसे की वैवस्था की गई थी उन तक कोई पैसा नहीं पहुंचा है अभी उन्हें यह पता नहीं है कि टिकट के पैसे देने हैं कि नहीं देने हैं लेकर हम आपको बता देते है टिकेट के पैसे लिये जा रहे हैं कल हम गाजी पूर भी गए थे वहां भी कह रहे थे लोग की सरकार बस बसों की सुविधा मुहिया करवा दे टिकेट तो हम खुद खरीद लेंगा यहां और भी लोग कड़ें उनसे भी बात करते हैं आपका नाम क्या जी पंकजी आदम आप कहां से आएं और कहां तक जाना है अब हम यह खोरा से आएं जाना है मुझे बिहार तक मदेपुर जिला काम क्या करते हैं तो सरकार ने जो 20 लाग करोन की घोशना की थी उसके संबंद में आपको पता है कुछ नहीं उसमें कुछ पता नहीं है अभी मुझे अगर होगा भी तो उसमें तो मज़ूर तक आते आते हैं पता चला कि अधार राष्टा में विचलिये खा गया तो दो महीने से उपर लॉग डाउन के हो चुके हैं अब तक सरकार से आपको क्या मेला अभी तक कुछ नहीं मिला खाने पीने की कोई तो एक रोज भी नहीं मिला जो खाना पी नहीं मिला मेल डेखे-देया है तो चल रहा कि रामिल में मतान में की तो तो चल रहा है या टिकтे काटी जा रहा है जा रहा है यह बहुत भी है कि कि आपर नियूद जा रहा है और आ है तो रहना ग्रहांड का टाल लॉक इसका बास सरकार के लिए ढिए विकास की बात कहीं länger करा रही थी कि लिए है कि लिए था कई लिए कि नी किसके लिए इंद बंहो तो बिलकुल शुए आपको यह लगता है अगर गरीबाबन सरकार होता तो ये चीन से इराम से इटली से भोडो के लाया बरे आदमी को बेटा को गरीब को बेटा को छोड़ दिया रोट वे मरने के लिए कहां पहुंचा रहा है घर को पेट्रोल का सिर्फ खर्चा होना है लेकिन बस की सविधा बिलकुल भी नहीं है praising की बाप की बेटा की जो है ना सरकार है वह ही देख़िये वही बाते रोड में भी चलने नहीं दिया जा रहा है और नहीं उनके घर भेजा जा रहा है ना खाने की सुविदा है और ना पैसे की सुविदा है सरकार की तरफ से कुछ नहीं आया है तो आप खुद पिर्दी गिर्या देख सकते हैं आप भी जा रहे हैं आप कहां से आए हैं अरे बोलिये तेज बोलिये जी आप नहीं बोलेंगे तो ऐसी चलते रहेगा ऐसी हलात रहेगा तो यह तना लंबा समय हो गया है सरकार को आई हुए अब तक आपको इस दो महीने के लॉकडाउन में सरकार से क्या मिला अच्छा मतलब जो भी वह सथा की है अपने पैसे से आपने पैसे से और उसके बाद जो है विसको तो पानी तो यह बीस लाग करोन की घोश्टना करी है विकुज दिन पहला माई फाइनस मिनिस्टर ने कह रहे हैं कि अब तो गरीबों की चांदी हो गई हमने अमेरिका के बरा जो कि आने वाले समय में किस तरह की सरुकार चाहिए आपको कोश्टर करे अच्छा काम नहीं कर रहा है गाड़ी बंख कर रहा है अम लोग को बहुत परिशानी हो रहा है बहुत अकलीम कोच रहा है देख सकते हैं किस तरह मजबूर है लोग आवाज भी नहीं निकल रही है सब कुछ सही चल रहा है अभी संबित पात्रवी मज़े लेते हुए दिखाई दे रहे थे भारती इंता पार्टी के प्रवक्ता हैं तो आप खुद देख सकते हैं क्या हालात है लोगों के कहते हैं कि बस मिल जाए टिकेट तो हम खुद ले लेंगे सरकार रिभाक का बेटा सरकार है कि मी बाफ का मिला्या टियो पूरधे सफैल गया ठीश लेकिन आपके बहुक्त मर रहा है लिगन अ वोका मर रहा है गरीब के ऊपर तो राजनिती कर रहा है सत्था धरी अभी फग्दारी दुन्नू वी तो करना चाहेंगे परिशानी क्या है मजबूरी आप बात नहीं करेंगे फिर कप करेंगे बता है कि अपने बिल्कुल कहा ही कुछ नहीं भाई आपको जाना है तो आप बात कीजिए और जब नहीं मिल रहा है तो जब तक आवाज नहीं नहीं पहुंचेगी निउस के माध्यम से तो ऐसे ही होता रहे है तो हमारा एक यह सवाल है कि कुछ दिन पहले अभी हमारी के फाइनस मिनिश्टर है निर्मला सीटरमन उन्होंने एक पैकेश की घोष्टना की है पता है उसके बारे में तो दो लाग करोण का बीस लाग करोंड़ के पैकेश की घोष्टना की है तो कहा गया है कि गरीबों के मध्यम वर्गियों के दिन सुधर जाएंगा अमरीका के बराबर हुग हैं तो आपको कुछ मिला अभी तक अभी तक नहीं मिला आने वाले वह वाली icons अपता है मिलेका जाँ उम्मीद करते हैं मेरे अब तक नहीं मिला विँले लेकिन एक एक दिन दिन जर रहा है मुश्किल से तब यह लंबा समय हो चुका है लॉग डाउन का तो इस लॉग डाउन के भीतर आपको खाने पीने की सुविधा मिली है सरकार दौरा जी बिल्कुल मिली है अच्छा मिली है का मतलब दिल्ली में ठीक है तो अब मिल पा रही है नहीं मिल पा रही है करवा पारी है आप कहां से दिल्ली इसे कहां गुझाना है अब को जाना है अपको नाम आपका अजया मारूफ जी बताइए कि जैसा कह रहा है कि सरकार ने इस दो महिने के लॉकडाउन में खाना दिया है तो क्या आपको खाना पीना प्राप्त हुआ है कुछ कि खाना क्या दिया है खाना को scores भी नहीं खाए कि पैसे की वैयुस था लुस्ति पुढ़िए कि जहां काम कर रहे हिम उनको उनके पैसे दिये जाया भले गो काम प्या या ना क कट आती भी करें तो आप लोग को पैसे ऑप्याई से मिले हैं नहीं हम लोग कि हमारी मिनिस्टर कहे रही थी कि हमने जो बजट निकाला है पैकेजित निकाल है आप लोह के लिए यह मज़ूर के लिए तो आपको पेशावाइसा नहीं मिला कुछ नहीं मिला तो यह सरकार कह रह ainda के रही थी कि में गरीबों के लिए आएं तो एंगेरा को स्पाने जब उठा लेंगे तो आगे लाब मिले गा आगे कम मिले नहीं भी कुa हो अब लिए वरगी इनिमने बरगी यह सब आजाते हैं तो आप क्या मैसूस वरणाइब गरीब की सरकार है या नहीं है यह बिल्कुल गरीब के लिए काम कर रही है तो फिर यहां बस बस की सुवदा क्यों नहीं करिया आप लिए रखाए जब फैसा नहीं है हम और लोगों कि कल पईसा नहीं है तो किज रहा है कि अब काम नहीं चल रहा पाईसा नहीं है तब तो यह रास्ता अपना नहीं पड़ेगा तो फिर इसमे जिम्मेदारी क्यों कुछ नहीं भंपर आप अपने आप को लिगल क्यों है हम दो लेगल दरीके सा है ना यहां तो चले कर सब्सक्राइब करने कोश्यद किया टिकेट नहीं कर पाया अच्छा जब्धाना अपनी घलती बता रहे हैं परिसानी सहरें भूके रहे हैं और कह रहे हैं कि हमारी घलती है कोई बात नहीं चलिए वहां भी कुछ लोग बैठा हो करेगा कोई बात बात करेगा किसी ओक अगारी तो इसकी जिम्मेदारी मान रहे तनी बड़ी परिशानी हो गई है तो सरकार जिम्मेदार है कि यह प्रवासी मजदूर जिम्मेदार है लेकिन मैं आफ पर्सनल सवाल है थोड़ा सा व्यक्तिकस सवाल है कि कुछ लोग है मैं कल से मिल रहा हूं से कुछ भी हो जाए हर परिसानी से रहे हैं लेकिन कह रहे हैं सरकार फेल नहीं हुई यह वह कौन से लोग है और उससा दो नहीं ऐग वोट दिया है तो हम बुराई नहीं नहीं है जो अच्छा का मुईप इसले इसमें बस ьतल के बिस्कों इस में परियो लिए और मित पंक किया खोनींगे पारें ओब और अज़ Abramelt एक आखिरी सवाल कर जबाब आपने कॉंग्रेस किया दोर भी देखा है अब बीजेपी को मौक्वी दिया गया दस साल के लिए का विज हमने करवा दिया है तब आप उसमें तुल ना करें तो क्या लगता है कौन सो दोर अच्छा था आप गार चलना क्या किया जा समय किसको पहा जा है था हम अमरीका से पर ke nadie बनाघíst院 नहीं को कोई कोी Ben मैं कोई करेका किया बात वाद करेगा कुई कै जैं कि कहा से आहें और कहा ли को जा रहे हैं पहले ये बताद हैं हम लोग दिल्ली से आ और जाएंगे कहा जाना भिहार मुंगेर अच्छा आज जैसे बस नहीं है काफी लोग देख रहा है कि पैदल जा रहे हैं रास्तों से तो क्या आप ने भी कोई ऐसी सोच रखते हैं नहीं उतना दूर हम लोगों को बहुत ज्यादा दूर पड़ जाता बारा सो किलो मिटर लेकिन जो है न कल से वह भी बंद करवा दिया इस लिए हम लोगों को महास आना पड़े हैं पास पैसे भी नहीं था इसलिए आना पड़ा पैदल जाना पड़ेगा अभी हमारी इसके एंद्र सरकार ने बड़ी बड़ा पैकेज घोसित किया है 20 लाग करोड का तो उसमें से पता है उसके बारे में मिलेंगा जाएंगे तबी तो पता चलेगा कि यह नहीं मिलेगा राष्ते क्या मिले। के बैंक अकाउंट होता है अकाउंट में कुछा्या परीसा एक हाउंट लेकिन वह घर पे ही है हम लोग पास एटियम भी नहीं है अच्छा उसमें आया है पैसा घरवालों ने बताया है घरवालों नहीं घरवाली दुसरे जगह वह बाका जी ले पड़ते हैं लगबग किलो मीटर दूर पर वह लगड़ा हुआ हमारे घर पर है घर में ताला लगा हुआ है किसी को मिला पैसे सरकार की तरफ से किया है तो एक आखरी सवाल है हमारा कि यह सरकार है गरीबों का नाम लेकर आई थी कि हम गरीबों को उठाएंगे ताब क्या लग रहा है यह स समझे उठी गए हैं सभी जगह से जाही रहे हैं अच्छा मतलब की उठवा दिया और बड़िया जब आप दिया है कह रहे हैं उठाना नहीं गरीबों को उठवा दिया है तो आप खुद देखें अब यह पूंजी पती की सरकार के रूप में सामने आई है एक सवाल का जव वोड किया था जैके कल भी हमें ऐसे लोग मिले थे जिन्होंने बीजेपी को वोड किया था बिहार से 40 परजेंट तो बोर्डिंग उसी को है 40 सीट में 40 सीट तो 38 सीट तो उसी को मिला है नितीज जी ने भी गड़वंदन तो कर लिया वही तो पर उल्लम है नितीज कुमार क खाने पीने कि हम कहां से अपने लोगों को पाल पहें अगर यूपी सरकार अगर भेज जागी तो हम लोग चले जाएंगे उसको रोकने से हम लोग रुकेंगे नहीं हम लोग जाएंगे हर हाल में और उस और रोक नहीं पाएगा हम लोगों को तो मौजूदा सरकार के लिए अर्य कुछ तो बोलो यार परस चाहेंगे इसे मतब बैचे रहो गयार कोज बोलो सरकार को क्या संदेज नो भाई यह परिसानी जो चल रही है यह थो आप इस बिखे सरकार से क्या कहना चाहेंगे कि या वही कहना चाहरा हूं कि बहुत जोड़ से वही से खाने पिने के कुछ भाई नहीं है जो था खाउं को खतम हो कर दिया अब थोड़ा मने मिल रहा था खाना होना भी बंध हो गया कल से तो बिल्कुल बंध सुबह भर वहां से भूखे चला लगर बाद रस्ता में रस्ता कर रहा हूं कुछ है ने हुआ भी नहीं है दो मेदी आदमी को कहा से पेसाएं है जो दो महीं है कैसे उधार उधार लिया क्या आप बाट कुछ प्योस App कर रहा था करोड की बात कर रही है सरकार इसके बारे में कुछ पता है अबूर पता है हम लोग को तो अभी जब नहीं मिला है कुछ थोरवने आ रहा था खाना रात में वह बंध हो गया तो आप यह देखने कि यह 20 से देख करके आपकी परिसानियों को दूर किया जाएगा आप खुद देख सकते हैं अरे कहा हो आप लोकल हो गहीं जा रहे हो अजया नहीं हो यहां से अब बस होतो गया और वहाँ जो बैठे थे उधर चलेंगे कि अब बातवाद भाई लोकल हो जाना है कहीं अच्छा ठीक ठीक अब जाना पहुत है अपको जाना तो बस के इंतिजार में आए तो अभी कहां से दिली से आ रहे हैं हाँ मैं यूपी से जाना कहां इलाहबाद तो सरकार ने कोई वस्तावस्ता आपको पैसेवाइस की कराई और कुछने वायओं OF दश्ञावाबस मिल रहा है पी नहीं हिर जाए शरकार सरकार ने कहा धा की गडिशार कि तो अब आपको क्या लग रहा है क्या सरकार को सद्देख देना चायेंगे सद्यस हमें यह वह जांकर वे सुम掰掰 हुछ अच्छा हा दो च़लिए सरकार आप की टारे शायत सुन ले अममीद करते हैं यह इसाथ करार है लोग को सचार का दिंद रूंस कि आप condoni की अपनirk से निट कर रहा हैं कि सरकार के लिए ये baba के लिए कवहीता है बस यह दुआ है लिए सरकार से लोग अपने घर पहुच जाए जो पहले चल रहे हैं विलकुल विलकुल तो इस सरकार ने भी 20,000,000 करोन की घोसना की है वो तो इस आपने पास रखने के लिए गरीब हो कुछ नहीं है गरीब हो कुछ नहीं मिला यह देखिए अपने पास से कर किसके लिए बाचित करने आप अब हम देखिए दिखा रहे हैं चला रहे हैं बस इतना ही कर सकते हैं आप अपने तो आए कहां से करते के आप तर मजदूरी करता हूं अच्छा तो मतलब इस लोगडाउन के दौरान आपको सरकार से किस तरह की सुविधाय मिली हैं मतलब पाइसा या खाना की कुछ दिया है सरकार ने अभी नहीं दिया यह बीस लाग करोन वाली बात आपको पता है अखावन नंबर भी ले लिए सब जी ले लिए पैसा नहीं भेजा नाम बता दें अपना मेरा नाम है जी पवंदूबे पवंदूबे जी हैं इनके पास भ माम लोगों से बात चीट करके दिखाई है तो यह बीस लाग करोन की बाद भी कहीं ना कहीं शायद जुमला होती हुए नजर आ रही है जिस तरह से हम यह वह उस्ता देख रहे हैं सारे दुख परशानिया आप देख पा रहे हैं भीड़ी देख पा रहे हैं कोई कुछ नही आया थे यहां बस आज बंद कर रखी हैं कल जा रही थी सरकार के पास बसों की सुविजा साहिद नहीं है लेकिन सतरह तारिक को तो यह वोते एकजार बसे चलेंगे यह बहुत टाइम से चल रहा है मद पर देख भीजने के लिए कह रहे थे 200 जबासों की जगर तो यह बस ऐ भी लेक्सकते हैं लोगे परशारी महीलाएं भी है पुरुष भी है अहर तरह के लोगे कमई पैदल रिक शाव ऐसे करकर करके आ रहे यहां तक आरे फिर यहां सब मुअपस कैसे जाएंगे बिल्कुल बिल्कुल खाने पीने की सुविदा भी नहीं दी गई स्विदाद को प्रकार के लिए किसंदेश आपका चोटा सब्सक्राइब लिए जब हमारे घर तक नहीं पूचा रही है घर पे जो घर भूके वर रहेंगे तो फैर फायदा क्या है कि परकार के इस अंद्यश सहीं मुझे गाउं पहुंचाएं आपको गाउं पहुंचाएं सबका यही दुख है बात करेंगे दुख आओ जी इन ग्रीबों की पी सुनवाई करो जी आधनिया मोधी जी रिस्पेक्टिड परदानमंत्री साहब प्लीज योगी राज जी गाजि प्लीज इनकी तरह दियान दें आपकी बड़ी मेरवानी होगी आपका नाम बिट्टू चंचल लोकल ही है इसलिए बिड़ा उठाय गया था लेकिन यह बीड़ा उठाया गया था लेकिन यह बीड़ा उठाने के बाद यदि सरकारी निश्यत हो हो जाती है वही सो जाती है तो आखिर यह लोग भी कब तक साथ देंगे पैसा खतम हो जाता है एंजियों भी बरबाद हो जाते हैं तो आप एक बाद आदें कि इस सरकार ने जो गरीबों को लेकर सरकार बनाई थी तो इसको क्या कहा जाए मतलब हम तो नहीं कह सकते एक तर पर आप बताएं कि सरकार फेल हुई या पास हुई अपने बाद मेरे हिसाब सब्सक्राइब जीरों है कोई सुविधा ने मिल पा रही है किसी को अभी मिचारा गरीब दर से उतर भाग रहा है मोते और यह दिन परती दिन विचारे मर रहे हैं तो इन गरीबों की सुद कौन यह देश्ट का पूचिजर है पर यह जो माहारी है बैस्ती महारी है इस तरव धिहान दें क्योंकि गरीब आदनी प्यासा भी नहीं है जो कोई सुदाने मिल पारी कहरें बजली का माफ होगा कोई माफ नहीं हूई कोई उक्या मेरे चंता को मीडियम क्लास वाद मीको क्या मि कि अब्सक्राइब करें आप कुछ कैने रिज लाज करोड के पैकेज बेंजी का सुविदा तो कोई भी नहीं ले लो रिन ले लो रिन क्या ले आदमी रिन से पेट थोड़ी बढ़ेगा रिंड से तो यहां कि परदे ले ले लेगा और सर पेम ने करदार को और करदार बनाए जाएगा तो यहां तो उनके खाते में हर गरीब के खाते में को शुविदा दी जाए हर पार्षट की डूटी लगाए जाए जैसे वोट मांगने जाते हैं घरगर पर्ची बाटने जाते हैं कमल पे मौल लगाओ हाथी में मौल लगाओ हाथ में मौल लगाओ ऐसी पार्षट क हमें तो बिल्कुल निराधार लग रहे हैं बिल्कुल धन्य हमें बस इलावाद भी छोड़ दे हम बहुत भूखे हैं कितने दिन से आप बाहर मतलब हो जी मैने दो मैने से जादा आये हो गया मोज जब लग बंदी से हो चार दिन पहले मैं आया था अच्छा हां अब बहुत कि पैसे के रुपे के में तवा भी जाओं तो आपको भी कोई कुछ नहीं मिला मंत्री योगी जी करें हमारा हमको ले चले लावाद छोड़ दे अपने धिस में आगे अप क्या इरादा है चुनाव आते हैं हर पांस साल में सरकारें बदलती हैं तब कैसी सरकार चाहिए यो मोतें हो रहे हैं मोदी जी यो परातना मुझे भी जिताया जैसे होँचे हम लोग को Partner हम लोका जे खाहरा खाना कितने में मिलना और एक बिर भी नहीं मिला वही जी कोई चांस की बात कभी आया कोई दे दिया बहुत्स कहीं किया कर सकते हैं नहीं प्राइऑ किितना मिलने वाला है नहीं कुछ है नहीं कि नहीं पती है प् Тоकि नइअन। बढ़ेड़ हैं किने अलेगें नप्ूरी तक करेंगे जोसिश करेंगे दौसिश करेंगे, कि अबार तक पॉंचे, कि तक आप करहगे करो कोई बात करो को आपको करनी है केहना कि हमने तो गरीब आदमी अपना अधारकार्ट मुबाई से वो कर रहा और यह कुपन मिलने के बाद भी आदमी 3 चार बजे भोर में जाता है फिर भी उसको राशन नहीं मिलता है जाने से पहले 100 अधमी का पहले ही नम्मर लगा रहता ह जिसमें उसकुपन का कोई डेट नहीं है कोई तारीक नहीं किस तारीक को आपको रासन मिलेगा किस तारीक को आपको रासन नहीं मिलेगा कितने दिन से आप चल वाल रहे हैं अब तो मैं तो यहां कल से आया हूँ का लाई हुआ, इससे पहले दिल्ली में ते, इससे पहले शाद डिल्ली में ताम तो बॉडर दे रहा है, कहां से आ गए? पुलिस वालेवे, वहा हम भीग माग रहे हैं, बाप ऑप जैट होते हैं, को रहे हैं? और यहां पर सर आने के बाद फाने पीने के तक कोई बेवस्ता जी नहीं है और हमें बेवस्ता भी नहीं चाहिए उनका बस हम लोगों को वही चाहिए कि जो हमारे घर तक ले सरकार छोड़ दे बस हम लोगों के यही चाहिए मगर यहां पर भी देख रहा हूँ कि पुलिस ओले ने भगा रहे हैं यहां कोई साधन नहीं है तो एक एहम सवाल है सरकार फेल है या पास है अपने बाद हमारे हिसाब से तो फेली है सरकार क्यों कि हमने तो सरकार को अच्छा समझ के ओड़ दिया था और हमारे साथ में क्या हो रहा और हमारे मदूरों के साथ में क्या हो रहा दो महिने से इसका कोई ध्यान सरकार को नहीं है सरकार को जवाब कैसे दिया जाएगा सरकार को ऐसे जवाब दिया जाएगा कि गरीब का ताला खुल नहीं रहा है उसकी रोजी रोटी नहीं खुल रही है और सरकार का ताला खुल जा रहा है कि उसको दर्वाया दारू का ठीका खुलना चाहिए और जिन जिन में उनका फायदा हो सरकार का वो चीज खुलना चाहिए गरीब के घर अब सरकार को कैसे जव तो आप तो अब आप किस वाते पे वोड देंगे, किस को देंगे? अब किस को देंगे, सर रभा तो कह रहा है है कुछ भी हो जाए हम 알려भार गू को तुब अची बातहीं है आप किस अब टो पूलाएंगे अब अभी तो हमारी सरकार जियो की आप किसको बुलाइंगे लगो भी प्लाएंगे अच्छी बात है बिल्कुल बिल्कुल बस सरकार खेल है, जी